स्टूडेंट्स, आज की क्लास में हम लोग बात करने वाले हैं, अगर आपको कोई भी समबाहु त्रिभुज दिया गया है तो उस समबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल आप लोग कैसे निकालोगे। चलिए हम लोग देखते हैं। आप देखिए हमारे पास एक समबाहु त्रिभुज है, ठीक है। ये जो त्रिभुज है, इस त्रिभुज को हमने नाम दिया A B C. A B C क्या है? एक समबाहु त्रिभुज है। स्टूडेंट, समबाहु त्रिभुज हमारा एक ऐसा त्रिभुज होता है जिसकी तीनों भुजाओं की जो लंबाइयां होती हैं क्या होती हैं? बराबर होती हैं। भुजा ए बी बराबर होगा बी सी के, बराबर होगा ए सी के। इतनी बात आप लोग समझ गए, तीनों भुजाएं बराबर माप की होती हैं। लिख लीजिए, ए बी बराबर होगा बी सी के, बराबर होगा किसके? ए सी के। और स्टूडेंट इसको हम मान लेते हैं क्या है? ए है, ठीक। अब तीनों भुजाओं की लंबाइयां क्या हो गई? ए हो गई, ए इकाई, ठीक है। अगर आपको फॉर्मूला ना याद हो तो आप लोग कैसे कॉन्सेप्ट का इस्तेमाल करके इसका क्षेत्रफल निकाल सकते हैं। अब आप लोग ध्यान से देखिए, समबाहु त्रिभुज का प्रत्येक कोण क्या होता है? बराबर होता है। प्रत्येक कोण बराबर होता है और 60 डिग्री का होता है। तो एंगल ए बराबर होगा एंगल बी के, बराबर होगा एंगल सी के, और बराबर किसके होगा? 60 डिग्री के। इतनी बात आप लोग समझ गए। चलिए हम लोग एक शीर्ष लंब खींचते हैं। शीर्ष लंब खींचिए, ए से शीर्ष ए से भुजा बीसी पर हमने एक लंब खींचा। लंब स्टूडेंट जानते हैं, और ये जो लंब एडी है किस भुजा पर है? बीसी पर। तो यहाँ का जो एंगल है कितना है? 90 डिग्री, ठीक है। अब स्टूडेंट्स आप लोग ध्यान से देखिए, जो समबाहु त्रिभुज होता है, समबाहु त्रिभुज का जो शीर्ष लंब होता है जिस भुजा पर होता है उस भुजा को दो बराबर भाग में बांटता है। ए वाली भुजा बराबर होगी इसके, इतना पूरा ए है तो ए भी ए बाई टू होगा, ए भी ए बाई टू होगा, ठीक है। तो लिख लीजिए, यहां से जो हमारा सी डी है वो क्या होगा? ए बाई टू। इतनी बात आप लोग समझ गए। अब आप लोग देखिए, हमें ए वाली भुजा पता है, हमें ए भी पता है, तो ए डी निकाल सकते हैं पाइथागोरस प्रमेय का यूज करके। लिखिए पाइथागोरस प्रमेय से, पाइथागोरस प्रमेय से क्या होगा, ध्यान से देखिए, ए का जो स्क्वायर होगा वो बराबर होगा किसके? सी डी का स्क्वायर, और सी डी का मान क्या है? ए बाई टू, ठीक, प्लस ए डी का स्क्वायर। सॉल्व कर लीजिए आप इसको, लिखिए A square, A square upon में फोर हो जाएगा प्लस ए डी स्क्वायर। हमें ए डी चाहिए तो ए डी को वहीं छोड़ दो, और ए स्क्वायर इसको आप इधर लेकर के आइए, हो जाएगा ए स्क्वायर अपॉन में फोर, ठीक है। सॉल्व करिए, हर बराबर करके घटा लीजिए, तो चार एक के चार ए स्क्वायर में से ए स्क्वायर घटा लिया तो थ्री ए स्क्वायर अपॉन में फोर बराबर हमारे पास क्या आ गया, ए डी स्क्वायर। अब यहाँ से जब आप ए डी का मान निकालोगे तो हमें मिलेगा देखिए अंडर रूट थ्री अपॉन में टू ए। तो ए जो हमारा ए डी है, ए डी की लंबाई हमने निकाल लिया, हमारे पास क्या आ गया अंडर रूट थ्री अपॉन में टू ए, ठीक है। चलिए समझ गए आप लोग, तो लिख दीजिए डायरेक्टली। अब जो हमारा ए डी है लिख दीजिए, ए डी हमारे पास आ गया है अंडर रूट थ्री अपॉन में टू ए। समझ गए बच्चों। चलिए अब देखिए, अगर हम इस त्रिभुज ए बी सी में बात करें तो ए डी क्या हो गई, ऊंचाई हो गई, ठीक है। ए डी क्या हो गई, ऊंचाई हो गई। और एक जो त्रिभुज होता है उसका क्षेत्रफल निकालने का फॉर्मूला होता है, लिखिए त्रिभुज ए बी सी का क्षेत्रफल क्या हो जाएगा, एक बटे दो आधार गुणे में ऊंचाई। ये फॉर्मूला आपको पता है, तो लिखिए एक बटे दो गुणे में आधार, अगर ए हमारा आधार है ना, देखिए ए आधार है और इसकी लंबाई क्या है, ए है, गुणे में ऊंचाई, ऊंचाई क्या है अंडर रूट थ्री अपॉन में टू इंटू में ए। सॉल्व कर लीजिए, अंडर रूट थ्री दो दूनी चार ए गुणे ए ए स्क्वायर। तो जो हमारा त्रिभुज ए बी सी है, ए बी सी का जो क्षेत्रफल है वो हमारे पास क्या आ गया, अंडर रूट थ्री अपॉन में फोर इंटू में ए स्क्वायर। ए है क्या, भुजा है, तो इसको आप इस तरीके से लिख सकते हो, जो त्रिभुज ए बी सी का क्षेत्रफल है अंडर रूट थ्री अपॉन में फोर गुणे में भुजा का स्क्वायर, यही हमारा। और ए बी सी है क्या, एक समबाहु त्रिभुज है, तो समबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल निकाला क्या आ गया, अंडर रूट थ्री अपॉन में फोर गुणे में भुजा का स्क्वायर। ठीक है स्टूडेंट, तो इस तरीके से आप लोगों ने समबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल याद रख सकते हैं। चलिए आप लोग पढ़ते रहिए। Thank you.